हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Anil Arora, department of botany, Dungar college Bikaner से। आज के इस वीडियो में हम ECOLOGY OF RAJASTHAN DESERT के बारे में देखेंगे, चर्चा करेंगे और इसे समझेंगे। ECOLOGY OF RAJASTHAN DESERT एक तरह से डेजर्ट के जो पारितंत्र होते हैं, इकोसिस्टम होते हैं, उनके बारे में हमें पूरा क्या उसकी संरचना है, कैसे वो फंक्शन करती है, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Deserts are natural ecosystems characterized by very scanty rainfall, less than 60 centimeter, high evapotranspiration rate, aridity and very meager presence of vegetations. जो मरुस्थल होते हैं, जो डेजर्ट्स होते हैं, वो एक प्राकृतिक पारितंत्र होते हैं और उनके लक्षण क्या होते हैं कि वहाँ पर वर्षण बहुत कम होता है, साल भर में 60 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है और इवेपोट्रांसपीरेशन, वाष्पोत्सर्जन की दर और वाष्पोत्सर्जन की दर तेज होती है, एरिडिटी, शुष्कता पाई जाती है and very meagre presence of vegetation और वनस्पति बहुत कम देखने को मिलती है। The western Rajasthan possesses sandy warm desert. जो हमारा पश्चिमी राजस्थान है वो एक रेतीला और गर्म रेगिस्तान है। इसे हम ग्रेट इंडियन या थार डेजर्ट के नाम से जानते हैं। It extends into the southern portion of Haryana and Punjab and into the northern part of Gujarat state. तो राजस्थान के चारों ओर जो दूसरे स्टेट्स हैं, उनमें जो दूसरे राज्य हैं, उनमें से उनके साथ ये सटा हुआ है। जैसे इसका जो दक्षिणी भाग है वो हरियाणा और पंजाब के साथ और जो उत्तरी भाग है वो गुजरात के साथ मिलता है। The total area of the desert is about दो लाख किलोमीटर स्क्वायर। जो इस थार डेजर्ट का जो क्षेत्रफल है वो लगभग दो लाख स्क्वायर किलोमीटर है। Spread in western part of Indian subcontinent between 24 degree to 28 degree north latitude and 68 degree to 71 degree east longitude. यह जो हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, जो हमारा भारतीय उपमहाद्वीप है, उसके पश्चिमी क्षेत्र में 24 डिग्री से 28 डिग्री उत्तरी लैटिट्यूड पर और 68 degree to 71 degree east longitude पर फैला हुआ है। It is the ninth largest desert of the world, but it has very fair biodiversity status. यह विश्व का नौवां सबसे बड़ा रेगिस्तान है, मरुस्थल है, लेकिन यहाँ बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता भी देखने को मिलती है। The average population density in Thar desert is 83 persons per kilometre. जो हमारा थार डेजर्ट है, जो हमारा राजस्थान का डेजर्ट है, इसमें जो पॉपुलेशन होती है उसकी जो डेंसिटी अगर हम उसका घनत्व निकालते हैं तो वो एक किलोमीटर के एरिया में 83 परसेंट आता है। और while in other deserts of the world, जबकि जो विश्व के दूसरे डेजर्ट्स मरुस्थल होते हैं उनमें population density is just seven person per kilometre. विश्व के दूसरे मरुस्थलों में जो हम अगर पॉपुलेशन डेंसिटी, अगर हम समष्टि घनत्व को देखें तो वो मात्र सात व्यक्ति प्रति किलोमीटर आता है। तो बहुत अंतर है। राजस्थान डेजर्ट में 83 व्यक्ति प्रति किलोमीटर रहते हैं, जबकि विश्व के अन्य रेगिस्तानों में केवल सात व्यक्ति प्रति किलोमीटर रहते हैं। One of the important geological feature of the Thar desert is presence of some ephemeral rivers. जो हमारा जो थार डेजर्ट है इसका सबसे इम्पोर्टेंट जो जियोलॉजिकल जो फीचर है, कैरेक्टरिस्टिक है, वो क्या है कि यहाँ पर कुछ हमें एफीमेरल रिवर्स देखने को मिलती हैं। एफीमेरल रिवर्स हम उनको कहते हैं जो वर्षा के दिनों में, जो वर्षा ऋतु में बन जाती हैं। कौन कौन सी हैं ये? जैसे लूनी है, सुकड़ी है, घग्गर है, बांडी है और जजोरी रिवर है। ये वर्षा के दिनों में अपने स्थान पर बहती हुई दिखाई देती हैं। और यह जो नदियाँ बनती हैं वर्षा के दिनों में, यह हमारे डेजर्ट के, हमारे मरुस्थल के माइक्रो क्लाइमेटिक कंडीशंस, जो हमारी सूक्ष्म जलवायु अवस्थाएँ होती हैं, उनको प्रभावित करती हैं। और निश्चित रूप से उन दिनों में यह उस क्षेत्र के फ्लोरा और फोना को भी प्रभावित करती हैं। उन, उस क्षेत्र में पाए जाने वाले फ्लोरा और फोना को भी ये आ, कुछ परिवर्तित करती हैं। अर्थात जब ये नदियाँ आती हैं तो उनके आसपास वेजिटेशन और उग जाती है, तो उस क्षेत्र के अंदर या कुछ एनिमल उस क्षेत्र के अंदर माइग्रेट हो जाते हैं, पहुँच जाते हैं, तो वहाँ के फ्लोरा और फोना में हम कुछ परिवर्तन देख सकते हैं। जब भी हम किसी ECOLOGY या इकोसिस्टम की बात करते हैं तो उसकी संरचना में हमें एबायोटिक, अजैविक और बायोटिक जैविक कारकों को पढ़ना होता है। तो राजस्थान डेजर्ट के एबायोटिक कंपोनेंट्स, ए जैविक जो कारक हैं या तत्व हैं वो कौन-कौन से हैं। अजैविक की जब हम बात करते हैं, एबायोटिक कैरेक्टरिस्टिक की जब हम बात करते हैं, तो उसमें सामान्यतः हम जलवायु, क्लाइमेट, एडाफिक, मृदीय और टोपोग्राफिक स्थलाकृतियों के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले हम जलवायु की बात करेंगे, क्लाइमेट ऑफ थार डेजर्ट की बात करेंगे। The climate of Thar desert is arid. जो हमारी यहाँ की जलवायु है वो शुष्क है और उसके क्या लक्षण होते हैं? बहुत कम वर्षण पाया जाता है, बहुत जल्दी जल्दी सूखा देखने को मिलता है और वहाँ पर टेम्परेचर के अंदर परिवर्तन भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। फ्लक्चुएशन देखने को हमें मिलते हैं टेम्परेचर के अंदर। हाई टेम्परेचर और लो टेम्परेचर इसमें बहुत फ्लक्चुएशन पाई जाती है। यहाँ पर विंड वेलोसिटी जो हवाएँ होती हैं वो तेज़ स्पीड पर चलती हैं और आर्द्रता अत्यधिक कम पाई जाती है। अगर हम समर्स की बात करें, अगर हम गर्मियों की बात करें जिसे हम मार्च से जून तक मानते हैं, उसमें जो अधिकतम तापमान होता है वो 45 डिग्री से 50 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में रहता है। और सर्दियों में जिसे हम विंटर्स कहते हैं वो नवंबर से फरवरी तक यह तापमान 15 डिग्री सेंटीग्रेड से 25 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच ऑब्जर्व किया गया है। और जो 80 परसेंट से भी ज़्यादा जो वर्षण होता है वो वर्षा ऋतु के अंदर हो जाता है और ये लगभग 25 सेंटीमीटर के करीब रहता है। अपने थार डेजर्ट में एनुअल जो रेनफॉल है वो 25 सेंटीमीटर मापा गया है। और यहाँ का जो मानसून सीजन है वो जुलाई टू अक्टूबर होता है, जुलाई से अक्टूबर तक रहता है। तो अधिकांश जो वर्षा होती है वो इन्हीं दिनों में वर्षा ऋतु के अंदर ही हो जाती है। Since last 50 years the climatic regime has adversely affected. पिछले 50 वर्षों में जो हमारी जलवायु है उसमें बहुत सारे परिवर्तन हुए हैं। मनुष्य के क्रियाकलापों से क्लाइमेट चेंज देखने को मिल रहा है, जलवायु में परिवर्तन देखने को मिलता है जो कि वैश्विक स्तर पर है, जो कि ग्लोबल लेवल के ऊपर होता है। A report of the inter government panel to on climate change has projected hotter days and warm nights and a reduction in rainfall in Thar region by twenty first century. तो जो एक इंटर गवर्नमेंट पैनल बनाया गया था जो जलवायु में परिवर्तन का अध्ययन करता है, उसने यह संभावना जताई है कि 21वीं जो सेंचुरी है हमारी, जो 21वीं सदी है, इसमें गर्म दिन और गर्म रातें ये बढ़ेंगी, ये ज़्यादा देखने को मिलेंगी। It is reported that the consequences of climate change may be very adverse for the biological diversity of the Thar desert. तो ये जो क्लाइमेटिक चेंज है, ये जो जलवायु में परिवर्तन हो रहा है, ये यहाँ की जैव विविधता के लिए बहुत ही बहुत ही डेंजरस हो सकता है, एडवर्स हो सकता है, विपरीत हो सकता है और यहाँ की जैव विविधता को बुरी तरह से प्रभावित कर सकता है। Edaphology of Thar desert. Edaphology अर्थात यहाँ हम उसकी इसकी बात करेंगे, हम यहाँ पर मृदा की बात करेंगे। और इडेफोलॉजी हम उसे कहते हैं कि मृदा जो है वो किस प्रकार से लिविंग थिंग्स को, जीवित जो यहाँ पर ऑर्गेनिजम्स इत्यादि हैं या विशेष करके वनस्पति है उसको किस प्रकार प्रभावित करती है। The soil of the Thar desert is characterized by poor soil fertility. जो हमारा थार डेजर्ट है, जो हमारा राजस्थान डेजर्ट है, इसकी सॉयल जो है, मृदा जो है, उसमें बहुत कम उपजाऊ मृदा पाई जाती है। मृदा में उपजाऊपन बहुत कम होता है। It is dominantly Sandy, यह प्रभावी रूप से रेतीली बालुई होती है। विद साठ with sixty to ninety percent fine sand, जिसके अंदर महीन बालूकन सिक्सटी से नाइन्टी परसेंट तक हो सकते हैं और दो से दस परसेंट तक इसमें सिल्ट और क्ले जो है वो चिकनी मिट्टी और सिल्ट गाद जिसे हम कहते हैं वो देखने को मिलती है। ये अगर हम टॉप सॉइल भी देखें, अगर हम ऊपरी परत भी देखें तो ऊपरी परत के अंदर अधिकांशतः बालू रेत होती है, उसमें बहुत कम मात्रा में गाद और चिकनी मिट्टी पाई जाती है और बहुत कम ऑर्गेनिक मैटर होता है और बहुत ही वहाँ पर जैसे हम कहते हैं कि जिसे हम ह्यूमस, जिसे हम खाद भी कह सकते हैं, वैसी कोई ऑर्गेनिक मैटर की परत इसके ऊपर, वैसे कार्बनिक पदार्थों की परत इसके ऊपर दिखाई नहीं देती। The Thar desert is characterized by semi stabilized to frequently shifting sand dunes. जो हमारा थार डेजर्ट है, जो हमारा राजस्थान डेजर्ट है, इसमें सेमी स्टेबलाइज्ड जो अर्ध स्थापित सैंड ड्यून्स होते हैं, जिसे हम कहते हैं कि रेत के टिले, वो दिखाई देते हैं, या शिफ्टिंग सैंड ड्यून्स भी देखने को मिलते हैं जो तेज हवाओं के चलने पर अपना स्थान परिवर्तित कर देते हैं। The soil of Thar desert has low to medium available phosphorus and medium to high available potassium. जो यहाँ की अपनी थार डेजर्ट है उसमें जो फास्फोरस तत्व होते हैं वो बहुत कम से मध्यम हो सकते हैं। इसी प्रकार से पोटेशियम जो होता है वो मध्यम से हाई लेवल यहाँ पर उपस्थित हो सकता है। अर्थात फास्फोरस की मात्रा कम पाई जाती है, पोटेशियम की मात्रा अधिक पाई जाती है। अगर हम मृदा की पीएच की बात करते हैं तो राजस्थान डेजर्ट के अंदर 7.6 टू 8.5 पीएच यहाँ पर देखने को मिलती है। सॉइल की अगर हम पीएच निकालते हैं तो 7.6 टू 8.5 देखने को मिलती है। Salinity of the soil in some areas of desert is higher. अगर हम देखें यहाँ पर तो यहाँ की मृदा में कुछ क्षेत्रों के अंदर जो सैलिनिटी है, जो खारापन है, वो अधिक पाया जाता है, which is mostly confined to areas depression और प्लाया, जिन्हें हम देखते हैं कि वो ऐसे क्षेत्रों में मिलते हैं जो थोड़े से गहरे हैं, जो डिप्रेशन में हैं, और इन क्षेत्रों को यहाँ पर प्लाया कहा जाता है। टोपोग्राफी होता थार डेजर्ट। हमारा जो थार डेजर्ट है, हमारा जो रेगिस्तान है, राजस्थान का जो मरुस्थल है, अगर हम उसकी स्थलाकृति की बात करते हैं, desert topography can contain a wide variety of geological feature. हमारा जो डेजर्ट है इसके अंदर भिन्न भिन्न प्रकार की हम जियो जियोलॉजिकल फीचर्स को देख सकते हैं। भिन्न भिन्न प्रकार की यहाँ पर आकृतियाँ हमें मिल सकती हैं, सच एज यहाँ पर ओएसिस हो सकते हैं, रॉक हो सकती हैं, आउटक्रॉप्स हो सकते हैं, ड्यून्स हो सकते हैं और माउंटेन्स हो सकते हैं। यहाँ पर हम आ, वो क्षेत्र भी देख सकते हैं, नकली स्थान, ओएसिस जिन्हें हम कहते हैं, जो जहाँ पर वेजिटेशन अधिक होती है और पानी के कोई पौंड, झील या स्रोत वहाँ पर उपस्थित होता है, वैसे क्षेत्र हो सकते हैं। चट्टानें पाई जा सकती हैं, यहाँ पर हमें रेत के टीले देखने को मिल सकते हैं और इवन कुछ क्षेत्र के अंदर उन चट्टानों से बने हुए माउंटेन्स, पहाड़ भी दिखाई देते हैं। जैसे कि हम अरावली की बात कर सकते हैं, तो अरावली के जो हिल्स हैं वो यहाँ पर हमें दिखाई देते हैं। Dunes are structure formed by wind moving sediments into the mounds. Dunes क्या होते हैं, जो रेत के टीले क्या होते हैं, वो जब हवाएं चलती हैं तो वो एक स्थान पर बालुई रेत को जमा करती जाती हैं और उनके बड़े-बड़े ढेर बना देती है, जिसे हम ड्यून्स कहते हैं, जिन्हें हम रेत के टीले कहते हैं। Desert dunes are generally classified based on their orientation relative to wind directly. जो यहाँ के जो सैंड ड्यून्स होते हैं, जो हमारे रेगिस्तान के जो सैंड ड्यून्स हैं, उन्हें हम वायु के डायरेक्शन के आधार पर, वायु की तीव्रता के आधार पर हम उन्हें विभाजित कर सकते हैं, हम उन्हें क्लासीफाइड कर सकते हैं। Possibly the most recognisable dunes types are transverse dunes. जहाँ पर जो सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं वो हमें अनुप्रस्थ, सीधे खड़े हुए, हॉरिजॉन्टल ऊपर की ओर जाते हुए सैंड ड्यून्स दिखाई देते हैं। Characterised by the crest transverse to wind direction. इनमें एक ढाल जो है वो दिखाई देती है जो नीचे से ऊपर की ओर विंड की डायरेक्शन के अंदर, हवाओं की दिशा के अंदर बन जाती है। Many dunes are considered to be active. बहुत से जो रेत के टीले होते हैं वो एक्टिव होते हैं, वो क्रियाशील होते हैं। इसका क्या अर्थ है कि वो हवा के साथ ट्रेवल करते हैं, हवा के साथ एक स्थान से दूसरे स्थान पर तेज हवाओं के चलने के साथ ही वो स्थानांतरित हो जाते हैं। और however some dunes can be anchored in place. और कुछ ऐसे ड्यून्स भी होते हैं जो परमानेंटली, जो स्थायी रूप से एक स्थान पर जम जाते हैं। और ये जमते क्यों हैं? और क्योंकि यहाँ पर उनके ऊपर वेजिटेशन बन जाती है, वेजिटेशन उग जाती है, वनस्पति उग जाती है, ऐसे पादप उग जाते हैं जो सॉइल को बाइंड कर देते हैं, जो मृदा को बांध लेते हैं। तो ये स्थायी रूप से स्थापित एक परमानेंट सैंड ड्यून्स वहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। इन्हें हम स्टिकी सैंड ड्यून्स कहते हैं। ये चिपके हुए सैंड ड्यून्स, ये हमारी भूमि के साथ चिपके हुए सैंड ड्यून्स कहलाते हैं। अब बात करते हैं बायोटिक कंपोनेंट्स की। अगर हम जैविक कारकों या जैविक तत्वों की अगर हम बात करें जो डेजर्ट्स में पाए जाते हैं, तो मुख्य तौर पर यहाँ पर हमें जो जीव देखने को मिलते हैं वो पादप और एनिमल्स, जानवर होते हैं, तो जिसे हम फ्लोरा और फोना के रूप में जानते हैं। यहाँ की जो वेजिटेशन होती है वो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट टाइप होती है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के जो फॉरेस्ट होते हैं, वन होते हैं, उनके स्थान, उनके जैसी जो है वनस्पति यहाँ पर देखने को मिलती है। यहाँ पर वर्षण बहुत कम होता है और सारा साल टेम्परेचर जो है, तापमान जो है वो हाई रहता है। इवेपोरेशन लॉस ऑफ मॉइस्चर, जो वाष्पोत्सर्जन की दर अधिक होती है, जिससे आर्द्रता तेज़ी से समाप्त होती जाती है। तो जिससे जो डेजर्ट होते हैं वो एक शुष्क क्षेत्र बन जाते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि इन क्षेत्रों के अंदर जो वृक्ष हैं, जो ट्री हैं, जो पेड़ हैं, वो दूर दूर बिखरे हुए दिखाई देते हैं। और कुछ ऐसे भी स्थान होते हैं जहाँ पर अगर, जैसे मैंने नखलिस्तान ओएसिस की बात की थी, जहाँ पर जल उपलब्ध होता है, आर्द्रता भी पाई जाती है, वहाँ पर ये ट्री बड़े आकार के भी देखने को मिलते हैं, जहाँ पर इनकी जो हाइट है, ऊंचाई है, वो छः मीटर तक देखने को मिलती है। सामान्यतः यहाँ पर जो वनस्पति है वो वृक्षों और बुशेस, झाड़ियों के रूप में उगती है, ग्रो करती है। और ये जो झाड़ियाँ और वृक्ष हैं, ये यहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है, हमारी जो यहाँ की जो रेगिस्तान में रहने वाले जो लोग हैं, उनकी ज़रूरतों को पूरा कर सकती है, चाहे वो इसे अपनी झोपड़ियाँ इत्यादि बनाने के लिए काम में लें या इसे फ्यूल के रूप में काम में लें, तो वो उनकी ज़रूरत को पूरा करती है। The most common tree found in desert is khejdi. हमारे जो रेगिस्तान है उसमें जो हमें बहुत अधिक ट्रीज़, पेड़ जो यहाँ पर देखने को मिलते हैं, उनमें है खेजड़ी है, रोहिड़ा है, बेर है और जाल या पिल्लू है। Some other trees found in area are sheesham. इसके अलावा शीशम है, पीपल है, शिरीष है, वो भी यहाँ पर दिखाई देते हैं। और जो दूसरे प्लांट्स झाड़ीनुमा पादप हमें यहाँ देखने को मिलते हैं उनमें कैलोट्रोपिस आक है, लेप्टाडिनिया खींप है, कैपेरिस केर है, अरवा जिसे हम बुई कहते हैं वो है, कैसिया है, सेंक्रस और एरिस्टिडा जैसी घास यहाँ पर बाहुल्यता से पाई जाती है। अगर हम फोना की बात करें, अगर हम जानवरों की बात करें, एनिमल्स की बात करें, तो यहाँ पर ब्लैक बक है, इंडियन एंटीलोप नील गाय जिसे हम कहते हैं वो देखने को मिल जाती है, कृष्ण मृग हैं, नील गाय हैं, चिंकारा है, लोमड़ियाँ हैं, गीदड़ हैं और मैंगूज यहाँ पर हमें नेवले जो हैं वो भी दिख जाते हैं, स्कॉर्पियंस मिलते हैं, बिच्छू भी देखने को मिलते हैं। बिच्छू के अलावा सांप और डेजर्ट रैबिट यहाँ पर रेगिस्तानी खरगोश भी दिखते हैं और स्ट्रिप्ड स्क्विरल भी पाई जाती है। जहाँ पर जल इत्यादि उपलब्ध होता है वहाँ पर धारीदार स्ट्रिप जो है वो गिलहरियाँ भी देखने को मिलती हैं। अब हम इसके अगर हम ये स्ट्रक्चर की बात होगी जिसमें हमने ए बायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट की बात की, तो अब हम फंक्शन की बात करते हैं। तो डेजर्ट के जो इकोसिस्टम होते हैं। ECOLOGY में जब हम पढ़ते हैं तो स्ट्रक्चर और फंक्शन ये दो पार्ट ही हम मुख्यतः पढ़ते हैं। तो अगर हम फंक्शन की बात करते हैं तो फंक्शन में हम क्या देखते हैं कि किस प्रकार से ऊर्जा बनती है, एनर्जी बनती है और वो कैसे अन्य जीवों के अंदर पादपों से या प्रोड्यूसर से कंज्यूमर के अंदर स्थानांतरित होती है। तो एनर्जी पिरामिड की हम सबसे पहले बात करेंगे। एनर्जी पिरामिड में हम फूड चेन, खाद्य श्रृंखला की भी बात कर लेंगे। An energy pyramid shows the transfer of energy from plants. जो एनर्जी पिरामिड, जो ऊर्जा के स्तूप होते हैं, वो ऊर्जा का पादपों से स्थानांतरण को दिखाते हैं। पादप सूर्य के प्रकाश में और जल और क्लोरोफिल की सहायता से कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर के फोटोसिंथेसिस की क्रिया के द्वारा भोजन बनाते हैं और यह भोजन जो दूसरे जानवर हैं उस पारितंत्र के अंदर, हमारे रेगिस्तानी जो पारितंत्र है उसमें उपस्थित दूसरे जानवरों को उपलब्ध रहता है। प्लांट्स आर कॉल्ड प्रोड्यूसर, पादपों को हम उत्पादक कहते हैं because they made their own food, वह अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। After the producers come the primary consumers, producers के बाद प्राथमिक उपभोक्ता आते हैं जिन्हें हम हर्बीवोरस वोर्स भी कहते हैं, जो शाकाहारी होते हैं, विच कैन ईट प्रोड्यूसर, जो उत्पादकों को खा सकते हैं। The secondary consumer eat the herbivores, जो द्वितीयक उत्पाद उपभोक्ता होते हैं वो हर्बीवोरस वोर्स को खाते हैं, वो शाकाहारियों को खा सकते हैं। The lastly the top जो uh, हमारे जो शिखर पर जो हम देखते हैं कौन से उपभोक्ता वहाँ पर हैं, वो प्रेडेटर्स होते हैं, वो शिकारी होते हैं, वो प्राइमरी और सेकेंडरी कंज्यूमर, वो प्राथमिक और द्वितीयक उपभोक्ता दोनों का उपभोग कर सकते हैं। The producer in a desert are green plants. रेगिस्तान के अंदर मरुस्थलों में जो प्रोड्यूसर्स उत्पादक होते हैं वो हरे पादप होते हैं, जैसे ग्रासेस हैं, कैक्टस है, छोटे ट्री हैं, झाड़ियाँ हैं, जो वहाँ की शुष्क परिस्थितियों के लिए अनुकूलित होते हैं। उदाहरण के लिए हम अकेशिया ट्री की बात कर सकते हैं, जैसे कि कीकड़ का पेड़। प्राइमरी कंज्यूमर की अगर बात करते हैं, जो ईट प्रोड्यूसर्स, जो उत्पादकों को खाते हैं, जो शाकाहारी हैं, डेजर्ट में वो स्मॉल मैमल्स हो सकते हैं, छोटे स्तनधारी हो सकते हैं, जैसे रोडेंट्स हैं, जैसे चूहे इत्यादि हैं, जैसे डेजर्ट रैट है, as well as rabbit, desert के अंदर पाए जाने वाले खरगोश हैं या हिरण हैं। ये शाकाहारी होते हैं और ये सीधे उत्पादकों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। सेकेंडरी कंज्यूमर डेजर्ट में कौन से होते हैं? जो प्राइमरी कंज्यूमर्स को खाते हैं। इनमें एनिमल्स कौन-कौन से हैं? जैसे लिजर्ड्स हैं, स्कॉर्पियंस हैं, रेटल स्नेक है एंड ओमनीवरस बर्ड्स होते हैं। और ओमनीवरस बर्ड्स मतलब जो दोनों को, पादपों को भी भक्षण कर सकते हैं और एनिमल्स को भी खा सकते हैं, जैसे काइट्स हैं, चीले हैं या ईगल्स होती हैं, वो यहाँ पर देखने को हमें मिलती है। The top predators in desert are desert cats. शिखर पर जो उपभोक्ता हम देखते हैं वो डेजर्ट कैट्स होती हैं, बार्न आउल्स उल्लू होते हैं, लोमड़ियाँ होती हैं जो प्राइमरी और सेकेंडरी कंज्यूमर्स दोनों का उपभोग कर सकती हैं। तो इस प्रकार अगर हम एनर्जी के पिरामिड में देखें तो जो रेगिस्तान के हरे पादप हैं वो भोजन बनाते हैं। ये भोजन शाकाहारियों के द्वारा, जैसे रोडेंट्स हैं, हिरन्स हैं, इनके द्वारा ग्रहण किया जाता है। इन शाकाहारियों को सेकेंडरी कंज्यूमर्स जो हैं, जैसे स्नेक इत्यादि हैं, वो खा जाते हैं और स्नेक्स इत्यादि को जो टॉप कंज्यूमर्स होते हैं वो उनका भक्षण कर लेते हैं, जैसे फॉक्स इत्यादि हमें देखने को मिलती है। एनर्जी ट्रांसफ़र, <clears throat> ऊर्जा का स्थानांतरण, ये फूड चेन के अंदर हमें देखने को मिलता है। तो हम देखते हैं कि जो एनर्जी होती है वो उत्पादकों से कंज्यूमर के अंदर ट्रांसफ़र होती है। वो डेजर्ट के अंदर हमें इसके डिफरेंट लेवल्स हमें दिखाई देते हैं। यहाँ पर एक खाद्य श्रृंखला में उत्पादक हरे पादप होते हैं, जैसे कैक्टाई है, जैसे कुछ पेड़ हैं, जैसे कुछ झाड़ियाँ हैं, और जो सूर्य के द्वारा अपनी ऊर्जा को, अपने भोजन को बनाते हैं या अपने अंदर ऊर्जा को संचित करते हैं। और ये एक, एक डेजर्ट इकोसिस्टम के प्रोड्यूसर्स या उत्पादक होते हैं। उसके बाद जो प्राइमरी कंज्यूमर्स खाद्य श्रृंखला के अंदर जो प्राथमिक उपभोक्ता आते हैं वो इस एनर्जी को ग्रहण करते हैं। इस खाद्य श्रृंखला के अंदर यह यूजुअली रोडेंट्स इत्यादि होते हैं, चूहे इत्यादि होते हैं, जो इस एनर्जी को अपनी ग्रोथ के लिए उपयोग में करते हैं और कुछ एनर्जी को आगे स्थानांतरित कर देते हैं। द ये प्राइमरी जो कंज्यूमर्स होते हैं वो उनके अंदर पादपों से, उत्पादकों से केवल 10% ऊर्जा है वही स्थानांतरित होती है और यही एनर्जी प्राइमरी कंज्यूमर्स जो हैं उसका उपयोग करते हैं, अपनी ग्रोथ भी करते हैं और उसे आगे सेकेंडरी कंज्यूमर्स के लिए बचा करके भी रखते हैं। और सेकेंडरी कंज्यूमर जो प्राइमरी कंज्यूमर्स के अंदर उपस्थित ऊर्जा होती है उसका केवल 10% ग्रहण करते हैं। और जो टॉप पर प्रेडेटर्स होते हैं, जो टर्शरी जो उपभोक्ता हम जिन्हें कहते हैं वो जो होते हैं, उनमें सेकेंडरी कंज्यूमर के अंदर उपस्थित ऊर्जा का भी 10% पहुंचता है। तो इसे हम 10% रूल कहते हैं। This is called the 10% rule. इसे 10% का नियम कहा जाता है। तो ऊर्जा प्रत्येक एक स्तर से दूसरे स्तर पर केवल किसी पारितंत्र में 10% ही स्थानांतरित होती है।
एनर्जी फ्लो, ऊर्जा का फ्लो कैसा रहता है, तो ये हम बात कर चुके हैं कि जो उत्पादक हैं उनसे उपभोक्ता के अंदर ऊर्जा का जो है वो स्थानांतरण होता है। वो जैसे डेजर्ट रैट है वो बीजों इत्यादि को खाता है तो बीजों में जो संचित ऊर्जा है वो रैट में पहुँच जाती है। उस चूहे को कोई हॉक या चील इत्यादि खा लेती है तो वो एनर्जी जो है वो रैट से हॉक के अंदर पहुँच जाती है। और जब ये हॉक या चील इत्यादि है वो मरते हैं तो energy left in waste and dead. ये जो ऊर्जा बढ़ते हैं तो डीकम्पोजर्स जो होते हैं, जो अपघटनकारी बैक्टीरिया या फंजाई इत्यादि होते हैं, वो उसका अपघटन करके ऊर्जा को वापस एटमॉस्फेयर में स्थानांतरित कर देते हैं। तो decomposers play important role in nutrient cycle. तो जो डिकम्पोजर होते हैं वो जो हमारे न्यूट्रिएंट साइकिल है, जो पोषण चक्र है, उसमें महत्वपूर्ण रोल निभाते हैं। ये फंजाई हो सकते हैं, बैक्टीरिया हो सकते हैं, जो न्यूट्रिएंट्स या एनर्जी को वापस सॉयल तक, जल तक या वायु तक पहुंचाते हैं। और during every step of energy flow there is always some loss of energy in the form of heat. जब ऊर्जा एक स्तर से उप-, उत्पादक से उपभोक्ता तक जब किसी भी स्तर पर स्थानांतरित होती है तो ऊष्मा के रूप में उसका लॉस होता है, ऊष्मा के रूप में वो बाहर निकलती है। अब हम डेजर्ट में पाए जाने वाले बायोजियोकेमिकल साइकिल्स की बात करते हैं। डेजर्ट में मुख्य जो बायोजियोकेमिकल साइकिल्स हैं, जो जैव भू रासायनिक चक्र हैं, वो कार्बन साइकिल और नाइट्रोजन साइकिल देखने को मिलता है। तो यह on the food chain the carbon cycle can easily explain. किसी भी खाद्य श्रृंखला में कार्बन साइकिल को स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। जो पादप है वो कार्बन डाइऑक्साइड को एटमॉस्फेयर से, वायुमंडल से ग्रहण करते हैं और जल और सूर्य के प्रकाश के साथ मिलकर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के करते हैं, जिसमें ऑक्सीजन सह उत्पाद के रूप में निकलती है। As a result the plant gives off oxygen when it photosynthesize. तो इसका मतलब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पादप ऑक्सीजन का भी उत्पादन करते हैं। किसी भी खाद्य श्रृंखला के अंदर जब पादप कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं तो अगले स्तर पर उपस्थित जो एनिमल्स हैं, जैसे कोई रैट इत्यादि हैं, वो इस ऑक्सीजन को अपने शोषण के लिए ग्रहण करते हैं, अपने भोजन का ब्रेकडाउन करते हैं, उस भोजन को अपने लिए ऊर्जा बनाने के लिए ऑक्सीजन की सहायता से उसका ऑक्सीकरण करते हैं और इस क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होती है। तो जो कंज्यूमर्स हैं, जो उपभोक्ता हैं, वो श्वसन की क्रिया के द्वारा ऑक्सीजन को ग्रहण करके कार्बन डाइऑक्साइड को वापस छोड़ देते हैं। तो इस प्रकार से कार्बन डाइऑक्साइड का साइकिल पादपों से उसे ग्रहण करते हैं और एनिमल्स उसे छोड़ देते हैं। पादप चूंकि स्वयं भी श्वसन करते हैं तो वो भी कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, लेकिन दिन के समय यह कार्बन डाइऑक्साइड प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्रयुक्त हो जाती है।
जो एनिमल्स हैं, जो जानवर हैं, वो श्वसन की क्रिया के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं और ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं। यह कार्बन डाइऑक्साइड को वापस वायुमंडल को लौटाने की महत्वपूर्ण क्रिया है। तो इस प्रकार से जो कार्बन डाइऑक्साइड है या कार्बन है वो वापस इन उत्पादकों जैसे पादप है या एनिमल्स जो जानवर हैं, जो उपभोक्ता हैं, उनके मृत होने पर भी वापस हमें प्राप्त होती है। ये मुख्यतः उसमें कार्बन के अंश होते हैं। जब ये पादप या जानवर मृत होते हैं तो भूमि में इनका अपघटन होता है, जिससे कार्बन स्वतंत्र होता है, जो सॉइल के अंदर या एयर के अंदर या वायुमंडल में वापस मिल जाता है। तो इस प्रकार से डेजर्ट के अंदर कार्बन साइकिल या कार्बन डाइऑक्साइड कंप्लीट होता है, पूर्ण होता है। अगर हम नाइट्रोजन साइकिल की बात करते हैं तो नाइट्रोजन ऐसा है कि वायुमंडल में प्रेजेंट तो बहुत मात्रा में है, लेकिन पादप इसे या एनिमल्स इसे सीधे तौर पर ग्रहण नहीं कर सकते और ये इसे नाइट्रेट के रूप में या नाइट्राइट्स के रूप में इसे ग्रहण करते हैं। तो जो बैक्टीरिया हैं जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर सकते हैं, वो पादप फैबेसी कुल के, लेग्यूमिनेसी कुल के पादप होते हैं, जो कि डेजर्ट के अंदर भी पाए जाते हैं। तो इनकी जो जड़ों में नोड्यूल्स होती हैं उनमें बैक्टीरिया रहते हैं। ये जो बैक्टीरिया होते हैं वो नाइट्रोजन को मृदा के अंदर स्थिर कर देते हैं, अर्थात वायुमंडल की जो नाइट्रोजन है उसको नाइट्रेट या नाइट्रेट नाइट्राइट के रूप में स्थापित करते हैं। इन पादपों को डेजर्ट बीटल्स खा लेते हैं और जो डेजर्ट बीटल्स होते हैं उनको जो इंसेक्ट्स हैं वो उनके अंदर नाइट्रोजन पहुँच जाती है। इन बीटल्स को जब लिजर्ड खाती है तो ये नाइट्रोजन उस छिपकली के अंदर, उस लिजर्ड के अंदर स्थानांतरित हो जाती है और उसे भी नाइट्रोजन मिल जाती है। तो ये लिजर्ड जब कोई हॉक या चील या कोई बाज इत्यादि से खाता है तो लिजर्ड में उपस्थित नाइट्रोजन जो है वो उस बाज के अंदर स्थानांतरित, उस पक्षी के अंदर स्थानांतरित हो सकती है। तो इस प्रकार फूड चैन में नाइट्रोजन एक स्तर से दूसरे स्तर पर स्थानांतरित होती है। और ये जो नाइट्रोजन होती है ये वापस कैसे मिलती है? जब कभी भी उपभोक्ता या उत्पादक जब मृत होते हैं या उनके कुछ भाग मृदा के अंदर गिरते हैं तो उनका अपघटन होता है। जीवाणु या फंजाई, कवक इत्यादि उसका अपघटन कर देते हैं, जिससे उनके अंदर संचित जो नाइट्रोजन है वो भी स्वतंत्र हो जाती है और उसका भी ब्रेकडाउन होकर के स्वतंत्र हो जाता है। तो इस प्रकार नाइट्रोजन वापस वायुमंडल में पहुँच जाती है। Thank you so much.